अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हो? I hope आप अच्छे होंगे। बच्चों, पढ़ाई लिखाई के साथ साथ हमें अपने सेहत का भी ध्यान रखना है। तो I hope बच्चों आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो बच्चों, वैसे तो आपको सारे सब्जेक्ट की Activity मिल गई होगी, वो Activity कैसे करनी है वो भी आपको बताया हुआ है। तो बच्चों, ये जो आज हम क्लास फोर्थ हिंदी में पीटी वन Activity करते हैं, ओके। तो ये जो Activity है वो Activity करना हमें बहुत ही पसंद है। आज बच्चों हम कुछ भी टेक्स्ट बुक का नहीं पढ़ेंगे या कुछ और अभ्यास नहीं करेंगे, लेकिन बच्चों आज हम Activity करेंगे। आपको कलर करना अच्छा लगता है ना, और आपको ड्रॉ करना भी अच्छा लगता है। तो आज हम इसी तरह ड्रॉ करेंगे और उसमें जो कलर करना है वो कलर भी करेंगे। तो बच्चों, ये जो आपको मैं Activity समझा रही हूँ वो Activity आपको कैसे करनी है वो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इससे पहले Activity क्या है वो हम देख लेते हैं। मन के भोले बादल कविता को सुंदर अक्षरों से लिखो और बादलों का चित्र बनाकर रंग भरो। ओके, हमें क्या करना है, पोयम लिखनी है, मन के भोले भाले बादल पोयम लिखनी है। और पोयम लिखने के बाद हमें ये जो बादल है वो बादलों का पिक्चर बनाना है, उनका चित्र बनाना है और उसमें हमें कलर करना है। तो बच्चों, अब हम Activity कैसे करेंगे इसके बारे में मैं आपको समझाती हूँ। तो बच्चों, आपको मैंने ये जो बुक बताई हुई है वो बुक आपके पास घर पे होगी। तो बच्चों, आपको ये बुक में से बीच में से पेज निकालना है। क्या करना है बच्चों, हमें बीच में से पेज निकालना है। तो आप बच्चों इसी तरह पेज निकाल सकते हो। अगर आपके पास ये लॉन्ग वाली बुक है तो लॉन्ग वाली बुक में से भी बच्चों आपको क्या करना है, उनका जो बीच वाला जो पेज है वो पेज निकाल कर उसमें हमें फूड की Activity करनी है। ओके बच्चों, ये जो लॉन्ग बुक में से हमने पेज निकाला हुआ है उसको हम यूज कर सकते हैं, या अपनी पुरानी वाली बुक में से निकाला वो भी पेज हम यूज कर सकते हैं। अगर आपको ये जो कलरफुल पेज है वो कलर फुल पेज को इस्तेमाल करना है तो आप उसको यूज कर सकते हो। आपको अच्छे से उसमें लिखना है, फिर स्टेपलर करनी है और आपको अच्छे से उसमें ड्रॉ और पोयम लिखनी है। ओके बेटा, तो अब हम स्टार्ट करते हैं कि अब हम कविता को कैसे लिखेंगे। ओके, हम मैं यहाँ आपको ये जो लॉन्ग वाली बुक है वो बुक का पेज ले रही हूँ और उसमें ये हम कैसे Activity करेंगे उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। तो बच्चों, ये जो हमने पेज लिया हुआ है वो हमें हमारी बुक में से ही लेना है, बाजार से कुछ भी खरीदना नहीं है। ओके, हमारे घर में जो बुक पड़ी है वो बुक में से ही हमें ये पेज लेना है। आपको बाजार नहीं जाना है, बाजार से कुछ भी खरीदना नहीं है। ओके बेटा, तो हमने ये पेज लिया। अब हमें ये जो उनका फर्स्ट पेज है वो पेज पर हमें क्या लिखना है, P T one activity. Okay, आपको फर्स्ट पेज पर क्या लिखना है, पी टी वन Activity. फिर मैंने लिखा है नेम, मैंने यहाँ फॉर एग्जांपल आपको बताया हुआ है, नेम लिखा हुआ है पटेल आयशा मुनाफ। ओके, मैंने यहाँ नेम क्या लिखा है, पटेल आयशा मुनाफ। फिर मैंने रोल नंबर लिखा है टेन। तो बच्चों आपका जो भी रोल नंबर और नेम होता है वो आपको लिखना है। ओके, आपको आप आपका नाम लिखना है और आपका रोल नंबर जो भी आता है वो आपको लिखना है। फिर लिखा है स्टैंडर्ड एंड डिवीज़न, तो मैंने यहाँ फोर्थ ए लिखा है। तो बच्चों आपको फोर्थ ए है तो फोर्थ ए लिख लिख सकते हो, फोर्थ सी में है तो सी लिखोगे, डी में है तो डी लिखोगे और ई है तो ई लिखोगे। ओके, तो आपका सेक्शन और क्लास दोनों यहाँ लिखने हैं। तो मैंने यहाँ फोर्थ ए लिखा हुआ है। ओके, और लास्ट में हमें लिखना है सब्जेक्ट, हम कौन से सब्जेक्ट की Activity कर रहे हैं वो हमें यहाँ लिखना है। ओके, फिर आपको अपने आ, स्कूल का नाम लिखना है तो आप लिख सकते हो माटलीवाला पब्लिक स्कूल, और आपको अच्छे से उसके ऊपर ड्रॉ करना है। फर्स्ट पेज पर आपको अच्छे से कुछ भी डिज़ाइन ड्रॉ करनी है तो बच्चों आप कर सकते हो। ओके, आप वो ये जो फर्स्ट पेज है वो फर्स्ट पेज आपको अच्छे से लिखना है, आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। ओके बेटा, आपको ये जो फर्स्ट पेज पर मैंने बताया हुआ है P T one activity, name, roll number, standard and division और सब्जेक्ट, इतना आपको फर्स्ट पेज पर लिखना है। फिर हम क-, क्या करेंगे, ये पेज को खोलेंगे। बच्चों हम क्या करेंगे, ये पेज को खोलेंगे और ये जो पेज है वो ये पेज पर हम पोयम लिखेंगे। क्या करेंगे बच्चों, पोयम लिखेंगे। जैसे मैंने यहाँ टाइटल दिया है मन के भोले भाले बादल। तो बच्चों हम क्या करेंगे, यहाँ पूरी पोयम लिखेंगे। ओके, मैं आपको पोयम कैसे लिखनी है वो बताती हूँ। बच्चों मैं यहाँ मैं आपको बता रही हूँ, ये जो पोयम है वो पोयम हमने यहाँ लिखी हुई है। आप कोई भी, अ, पेज पर लिख सकते हो, छोटा पेज या ये जो लॉन्ग बुक का बड़ा वाला पेज है वो बड़े वाले पेज पर आप अच्छे से लिख सकते हो। बच्चों यहाँ दे, हम देख रहे हैं कि यहाँ पोयम लिखी हुई है। ओके, और पोयम लिखने के बाद उसके ऊपर हल्का सा लाइट कलर किया है। तो बच्चों आपको भी अगर, अ, कलर करना है तो आप अच्छे से उसमें लाइट कलर यूज कर सकते हो। आपको सबसे पहले पूरी पोयम अच्छे से लिखनी है। क्या करना है बच्चों, आपको ये जो पूरी पोयम है वो पूरी पोयम बहुत अच्छे से लिखनी है। लिखने के बाद आप उसके ऊपर कोई भी हल्का सा कलर कर सकते हो। बच्चों जैसे मैंने यहाँ आपको दिखाया हुआ है इसी तरह आप कोई भी कलर कर सकते हो। तो फिर आप ये पोयम करने के बाद आपको अब क्या करना है वो मैं आपको बता रही हूँ। बच्चों ये जो मैं मैंने आपको पोयम बताई हुई है इसी तरह भी आप कर सकते हो और लिखना है तो लिख भी सकते हो। अगर आपको लगता है कि कलर नहीं करना है तो आपको कलर नहीं करना है, ओके? आप ये जो पोयम है वो पोयम ही लिखोगे, ओके? अगर कलर करना है तो उसमें आपको लाइट कलर ही यूज करना है, अंडरस्टूड? आपको क्या करना है, लाइट कलर ही यूज कर सकते हो। जैसे अभी मैंने आपको बताया, फिर पिंक कलर है, येलो कलर है, ऐसे कलर आप यूज कर सकते हो, ओके? ये जो पोयम आप लिख लो, आपकी कंप्लीट हो जाए, फिर उसके बाद आपको क्या करना है बच्चों, नेक्स्ट पेज पे जाना है और नेक्स्ट पेज पर आपको क्या करना है, ये ये जो पीटी वन Activity मैंने लिखा हुआ है तो आपको बच्चों क्या करना है, इसी तरह पीटी वन Activity लिखनी है और आपको बादल का पिक्चर बनाना है। आपको यहाँ बादल का पिक्चर बनाना है। बच्चों मैंने आपको एक बादल का पिक्चर बना के दिखाया हुआ है और उसमें ऑलरेडी कलर भी किया हुआ है। मैंने यहाँ ये जो परी वाला जो शेप है वो शेप वाला बादल बनाया हुआ है। तो बच्चों आप कोई भी शेप में या सिंपल सा बादल बना सकते हो और उसमें अच्छे से आपको कलर करना है, ओके? आपको क्या करना है, अच्छे से बादलों को ड्रॉ करना है और इसमें अच्छे से लाइट ये जो कलर है वो कलर करना है, ओके बेटा? मैं फिर से आपको एक बार बता देती हूँ। ये जो पेज हम लेंगे वो पेज पर आपको सबसे पहले फर्स्ट जो पेज होगा वो फर्स्ट पेज पर आपको मैंने जो बताया हुआ है PT one activity, name, roll number, standard division and subject, वो आपको लिखना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो पेज है वो पेज पर आपको अच्छे से पोयम लिखनी है, जैसे मैंने आपको बताया है। आपको ये अच्छे से पोयम, बहुत अच्छे से आपको ये पोयम लिखनी है। पोयम कंप्लीट करने के बाद बच्चों आपको नेक्स्ट पेज पे जाना है और नेक्स्ट पेज पे यहाँ मैंने आपको दिखाया हुआ है बादल ड्रॉ किया है, तो आपको भी कोई अच्छा सा शेप वाला बादल ड्रॉ करना है और बादलों को ड्रॉ करके आप इसमें अच्छे से कलर कर सकते हो। तो बच्चों यहाँ हमारी जो Activity होती है वो Activity ख़त्म होती है, यहाँ फिनिश हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको कुछ करना नहीं है। बच्चों आपको क्या करना है, पोयम लिखना है और पोयम में अगर आप कलर करना है तो कोई हल्का सा लाइट सा कलर यूज कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको ये Activity ड्रॉ करनी है, उसमें बादलों को ड्रॉ करना है। आपको अगर कोई शेप में बादल ड्रॉ करना है तो अलग-अलग शेप में कर सकते हो और आपको सिंपल से बादल ड्रॉ करने हैं तो वो भी कर सकते हो और उसमें आपको कलर करना है। ओके बच्चों, आपको ये जो Activity है वो Activity जून के फर्स्ट वीक तक कंप्लीट करनी है। आपको ये जो Activity है जून के फर्स्ट वीक तक कंप्लीट करनी है। बच्चों अभी जल्दी नहीं है, आप रमज़ान के बाद आपको अच्छे से जब भी आपको टाइम मिलता है, आप फ्री हो जाते हो, आपको ये Activity कंप्लीट करके देना है। लेकिन जून के फर्स्ट वीक तक आपको ये Activity कंप्लीट रखनी है। ओके बेटा, I hope आपको मैंने जो भी Activity समझाई वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। बच्चों आपको ये Activity करने में मज़ा आएगा। ओके आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना है, घर पर रहना है, अपनी सेहत का ध्यान रखना है। Thank you, धन्यवाद।